राजिस्तान की भारतिय जंता पार्टी की टीम खुश है अचारे प्रमोट किस्टम हमारे साथ है मुक्तारबास नक्वियं मारता जुड़ गए है अचारे जी क्या आपको लगता है इंडिया गडबंधन का भविश्य भी अब खत्रे में है यहां से उदर अगर हम देखे तो कॉंग्रेस तेलंगाना में जीत रही है जहाँ पर अकिरेश आदव और अर्विंद केज़िवाल दोनों बियरस को सपोर्ट कर रहे थे मद्यबरदेश और पूरी हिंदी पट्टी में तो कॉंग्रेस का सफाय ही हो गया है इंडिया अलाइंस का भविश्य भी खत्रे में है एक चीज जोड़ रहा हूँ मैं अचारे जी एक चीज मुझे लगता है कि कॉंग्रेस की हार से इंडि गठ बंदन का भविश्य उज्जु अले संबफता मतला मुझे ऐसा लगता है क्योंकि कॉंग्रेस जीत ती तो फिर वो मुश्किल होड़ी थी दूसरी पार्टियों को आज यहां प्रियांका जी भी है समाजबादी पार्टी भी कह चुकिया चालू पार्टी से लेकर चिर्कुट तक तो कॉंग्रेस का हारना इंडि गठ बंदन अलाइंस के लिए शायद बहतर नहीं होगा अचारे जी देखिया अमन जी और अमीज जी एक तो हमारी पार्टी हार रही है तो मैं बड़ा सदमे में हूँ और मैं बहुत दुखी हूँ इस समय क्योंकि हमें बड़ी उम्मीद थी यह अलग बात है कि मैं हर हफते यह बात कह रहा था लगातार कह रहा था कि वही सनातन का विरोध मत करो मैं कह रहा था कि आप भाजपा से लड़ो बीजेपी से लड़ो लेकिन आप भगवान राम से मत लड़ो मैं रोज कहता था ये बात और मैं ये भी कहता था कि प्रधान मंतरी भारत का होता है उस सिर्फ भाजपा का नहीं होता प्रधान मंतरी का अपमान मत करो प्रधान गंजी वो ये है कि कांग्रेस में कुछ नेता ऐसे हैं जो हिंदुत से चिरते थे उन्होंने हिंदुत को कमजोर करने के लिए जातिवाद की राजनीती को बढ़ावा देना शुरू किया तो देश की जनता में ये मैसेज गया कि ये जाती जनगरना और जातिवाद की जो तो ये हिंदु धर्म के खिलाफ फैसला हुआ तो ये बातें जो है कि ये ऐसे नेताओं में राहूल गांदी भी है चलिए आज मैं आपसे सीधा पूछता हूँ क्या ऐसे नेताओं में राहूल गांदी खुद शामिल है हाँ या ना क्योंकि वो भी बोल चुके इंसान है, बहुत ही निर्मल हिर्दे इंसान है, उनकी इर्दिगर्द के जो लोग है, वो उनको गलत फीडिंग देते हैं, उनको गलत पट्टी पढ़ा देते हैं, उन्होंने ही सब कुछ बरबाद किया है, तो मैं राहु दांदी जी तो दोशी नहीं मनना है, अकिरेश आद के लिए अगर वहाँ देती, तो क्या आपको लगता नहीं है, हाला कि जिस तरह की सुनामी है, मद्द परदेश के इंदर, मीजेपी की, कोई बड़ा फाइदा नहीं होता, लेकिन क्या आपको लगता है, कॉंग्रेस पार्टी में पॉलिटिकल एरोगेंस नितना था, कि वो दे दीनी चाहिए थी, लेकिन ये हार सिर्फ इस वज़े से नहीं है, आज अखलेश यादव जी बड़े खुश होंगे कि बीजेपी जीत गई मद्द परदेश में, क्योंकि मैं अखलेश यादव जी को समझता हूँ, जानता हूँ, उनकी नेचर भी समझता हूँ, वो कमल समाज जी ने जो अखलेश व अखलेश कहा, उसको बड़े दिल पे ले गए थे, लेकिन समाजवादी पार्टी की वज़ा से ही कांग्रेश नहीं हारी है, ये कांग्रेश की जो हार हो रही है, वो सनातन का विरोध, सनातन का श्राप ले बैठा है, जो कुछ नेता, तो आप अखलेश यादव जी को, आपको खुछ पता था, आपकी क्या खराप स्थिती है, मैं तो कह रहा हूँ, सुनी, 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 पहली बात, इंडिया गटबंदन नाम की कोई चीज इस चुनाम में नजर नहीं आ रही थी, दूसरी बात, ये फैसले ही गलत थे, कि आप हमें गाली दें, हम आपको गाली दें, राजी में, और केंदर में हम एक होंगे, तो देश की जंता ने सोचा कि हमें मूर्ख बने आ जा रहा है, सिर्फ मोदी को हटाने के नाम पर हम एक हैं, ये कोई लॉजिक नहीं है, आप इंडा इंटरेस्ट आफ लॉजिक नाना कार्डिया